आज का प्रसंग है, घोड़े ने जान बचाई। किस प्रकार घोड़े ने अपने जान को देकर अपने जो ऊपर सवार होने वाला राजा या साथी का जान बचाता है, इस प्रसंग में यह वर्णन किया गया है। युद्ध, जंग, लड़ाई, संग्राम। संग्राम महाराणा प्रताप का साथी था। उनका जीवन ही रण क्षेत्र था। न तो वे कभी संग्राम से डरते थे, न उनके वीर सैनिक ही। सवेरा हुआ नहीं कि वे कवच पहनकर हाथ में तलवार लेकर निकल पड़ते थे। मतलब जो राजा महाराजाओं ने युद्ध के लिए जब जाते हैं, अपना कवच पहनकर जाते हैं अपने शरीर को सुरक्षा देने के लिए। अकबर बादशाह की फौज से कहीं ना कहीं मुकाबला हो जाता था। अकबर राणा को अपने कब्जे में करना चाहता था। प्रताप ने तो राणा प्रताप ने प्रतिज्ञा की, संकल्प की थी कि प्राण दूँगा, जान दे दूँगा, अपने जीवन दे दूँगा, पर मेवाड़ को मुक्त करूँगा। इसका मतलब अकबर ने मेवाड़ को अपने अख्तियार में ले गया था, उसको मुक्त करने के लिए महाराणा प्रताप संकल्पबद्ध थे और प्रतिज्ञा किए थे। लड़ाई के मैदान में राणा का प्राण प्यारा साथी था उनका घोड़ा चेतक। प्राण प्यारा मतलब प्राण से ज़्यादा प्यार करने वाली चीज़ है, वो साथी है, उनका साथी है चेतक। हर समय जो चेतक को लेकर ही युद्ध भूमि में जाते थे और वो जो घोड़ा चेतक है वो भी उनका हौसला बढ़ाता है युद्ध क्षेत्र में। तो उसका चमचमाता श्याम रंग, गठा हुआ शरीर, चेतक घोड़ा किसी वीर से कम न था।
वो भी जैसे युद्ध विद्या जानता था, दुश्मन की हर चाल को यह पहचान लेता था। येन वक्त पर, येन वक्त मतलब येन वक्त पर मतलब ठीक समय पर ऐसा उछलता कि दुश्मन का वार खाली जाता था। मतलब जब दुश्मन वार करते थे, वो उछलता कूदता था कि दुश्मन का जो वार होता है, वो जो हमला करते हैं, वो खाली जाता था। रण में उसने कई बार राणा की जान बचाई थी। राणा उस पर सवार होते तो वो बहुत खुश होता। घुड़सवार के लिए उसके घोड़े का होशियार होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि युद्ध में यो घोड़ा का योगदान बहुत महत्वपूर्ण होता है। तो ये जो चेतक है, ये बहुत चालाक है और बहुत बुद्धिमान है और उसका शरीर भी बहुत तेज दिखने वाला है। तो आज राणा प्रताप बड़ी लड़ाई में जा रहे थे। युद्ध है हल्दी घाटी। हल्दी घाटी की संकरी पहाड़ी गली, विशाल मुगल सेना का यहीं आसानी से सामना किया जा सकता है। तो मुगल का राजा उस समय थे अकबर। तो वैसे तो वे पहले कई बार बादशाही फौज से लोहा ले चुके थे, टाँका भिड़ा हो चुके थे, युद्ध में, युद्ध के मैदान में जा चुके थे, युद्ध भी हो चुका था। कभी जीतते कभी हार जाते, मगर आज की लड़ाई तो हर हालत में जीतनी होगी। मुगल राजपूती शौर्य की शान देखें। राणा ने चेतक की पीठ थपथपाई, चेतक ने कान फड़फड़ाए। राणा ने पुचकारा तो वो पूंछ हिलाने लगा, जैसे हिन हिना कर बोला, राणा मैं तो तुम्हें लेने को हरदम तैयार हूँ। की फौज राणा पर आंधी सी टूट पड़ी, अचानक टूट पड़ी, अचानक युद्ध करने लगे। प्रताप की तलवार मानो फसल काटने लगी। तलवार ऐसे चलाई कि जिस प्रकार एक किसान फसल काटते समय लगाता है, उसी प्रकार प्रताप ने अपना तलवार चलाई। अनगिनत सैनिक मारे गए। अब मुगलों ने राणा को घेर लिया। उनके सिर पर मुकुट था। मुकुट को देख फौजी उन पर हमला करते थे। राणा अकेले पड़े गए। उन पर कई चाट चोटें आई, पर पीछे हटना वे जानते ही नहीं थे।
दूर से झालावीर मात्रा ने प्रताप की बुरी हालत देखी। वो उनकी तरफ झपटा और उनकी तरफ जल्द ही आ गया। जय महाराणा की जय कहकर ऐसे आवाज़ गूंज उठी। मात्रा ने पीछे से मुकुट छीनकर अपने सिर पर रखा। बोला, राणा, आपके घाव गहरे हैं, मेरी बात मानिए, अपनी जान बचाइए। आप रहेंगे तो हमारी लड़ाई चलती रहेगी। अभी मैं इनके लिए काफ़ी हूँ। चेतक तो पहले भांप चुका था कि राणा जख्मी हो गए हैं। इसने ये बातें सुनी। अब वो राणा को लेकर बेतहाशा भागा। उनका हुक्म नहीं माना। झाड़ झखाड़ों में तेजी से भागना तो उसका खेल था। आज वो ऐसा कूद रहा था जैसे कभी नहीं कूदा। राणा चिल्ला उठे, चेतक, चेतक, ये क्या कर रहा है? लोग मुझे भगोड़ा समझेंगे, रुक जा। इधर चेतक हाँफने लगा। वो लड़खड़ाया, फिर भी उछला। सामने नाला था, उसे कूद कर पार किया, फिर धड़ाम से गिरा। राणा ने देखा उसके छाती में तलवार फूंक दी गई है, उसके छाती में, सीने में तलवार घुसा दिया गया है, खून की धारा बह रही है। प्रताप रोने लगे। उनके सामने ही चेतक ने दम तोड़ दिए। राणा का भाई शक्ति सिंह मुगलों के साथ था। उसने सारा मजारा देखा, सारा दृश्य देखा। राणा का पीछा करके फौरन आ पहुंचा, तुरंत आ पहुंचा। प्रताप ने उसे देखा तो बोले, आजा शक्ति, मेरी गर्दन उड़ा दे, अपने चेतक के बिना मैं जी नहीं सकता। शक्ति प्रताप के पांव पर गिरा, बोला, भैया मुझे माफ़ कर दो, झाला और चेतक ने मेरी आंखें खोल दी। मैं भी वतन के लिए ही जान दूंगा, अपनी मातृभूमि के लिए भी जान दे दूंगा। दोनों फूट फूट कर रोने लगे।
अपनी वीरता, समझदारी और वफादारी के लिए चेतक नाम अमर हो गया। उसने प्रताप की जान बचाई और राजपूती की शान बचाई, इज़्ज़त बचाई, सम्मान बचाई। खुद खुद प्राण दे दिए। आज भी राजस्थान के चौके, चौराहे, रास्ते, भवन सब पर चेतक की मूर्तियाँ खड़ी है। और आज भी हर व्यक्ति, राजस्थान के हर व्यक्ति चेतक नाम से ही कुछ शिक्षा पाते हैं और उनसे वफादारी, ईमानदारी का जो कार्य सीखते आ रहे हैं।